दोस्तों, ये है AO Smith के गीज़र का पीसीबी है, पच्चीस लीटर का गीज़र है और इसमें टेम्परेचर कंट्रोल सिस्टम दिया हुआ है, इसलिए इसमें पीसीबी लगाया है। लेकिन इसमें दिक्कत क्या हो रही है, ये पीसीबी वर्क नहीं कर रहा, ना गीज़र का डिस्प्ले चल रहा है, ना पानी हीट कर रहा है, कुछ भी इसके अंदर काम नहीं हो रहा है। अगर इसमें देखोगे तो इसमें दो रिले लगा हुआ है, एक लाइन के रिले लाइन के लिए अलग एक रिले, न्यूट्रल के लिए अलग एक रिले। इधर एक इनपुट पॉइंट है इसका, मतलब ये इधर इनपुट सप्लाई जाएगा और ये अपना दो वायरेज जाएगी लाइन न्यूट्रल रिले से अपने को आउटपुट को, ये जाएगा अपना हीटिंग एलिमेंट को। ओके, इसमें एक टेम्परेचर सेंसर भी लगाया हुआ होता है इधर, लेकिन कस्टमर ने अभी टेम्परेचर सेंसर लेके नहीं आए। तो इसमें फॉल्ट क्या है, मैं आपको, मैंने इसको चेक किया है, मैं आपको इसके अंदर का फॉल्ट बता देता हूँ। इसमें एक डायोड लगा हुआ है और डायोड ख़राब है। और दूसरी चीज़ है, इसमें जो ट्रांसफार्मर लगा हुआ है, इधर जो आप ट्रांसफार्मर देख रहे हैं, जीरो बारह का ट्रांसफार्मर है, ये जीरो बारह का ट्रांसफार्मर भी ख़राब हुआ है। और इधर जो डायोड लगा हुआ है, एक मिनट में आपको अच्छे से दिखा देता हूँ, इधर जो डायोड लगा हुआ है वो डायोड भी ख़राब हुआ है। डायोड को मैंने निकाल दिया है, ट्रांसफार्मर के मैं निकाल के इसको आपको एक बार चालू करके दिखा देता हूँ, दूसरा ट्रांसफार्मर लगा के। ये था इसकी जगह पे लगा हुआ डायोड, राइट। आप देख सकते हो ये वाला डायोड ये ख़राब हुआ था, मतलब डायोड शॉर्ट हुआ है, इसमें कंटिन्यूटी आ रही है दोनों साइड से। ओके, और ये ट्रांसफार्मर है, ट्रांसफार्मर में प्राइमरी वाइंडिंग में ज़्यादा रेजिस्टेंस दिख रहा है, इसलिए सेकेंडरी वाइंडिंग में बारह वोल्टेज आउटपुट नहीं दे रहा है। तो अपन इसकी जगह पे दूसरा ट्रांसफार्मर डाल के इसको एक बार चेक करके मैं आपको दिखा देता हूँ। ओके, तो इस पीसीबी जो है ना, पीसीबी के अंदर से मैंने ट्रांसफार्मर और ये डायोड निकाला हुआ है, उसको मैं एक बार चेक करके आपको दिखा देता हूँ डायोड में क्या प्रॉब्लम है। इसको अभी मैं डायोड मोड पे सिलेक्ट कर लेता हूँ क्लैम्प मीटर को। डायोड अभी क्लैम्प मीटर देख सकते हो, डायोड मोड पे मैंने सिलेक्ट कर लिया है। अभी मैंने इधर टच कर दिया तो ये रीडिंग नहीं बता रहा है, जीरो जीरो बता रहा है। क्लियर है। अभी उल्टा भी मैं चेक करके दिखा देता हूँ तो अभी ये जीरो जीरो ही बता रहा है, राइट। और कंटिन्यूटी पे जब अगर चेक करूँगा तो फुल कंटिन्यूटी बता रहा है, तो फुल कंटिन्यूटी बता रहा है, इसका मतलब ये शॉर्ट हो गया है। देखो फुल कंटिन्यूटी बता रहा है, इसलिए ये डायोड को मैंने निकाल दिया और इसकी जगह पे दूसरा डायोड डाल दिया। और ट्रांसफार्मर भी मैं आपको चेक करके दिखा देता हूँ, इधर से भी फुल कंटिन्यूटी आ रही है। इस डायोड का जो नंबर है वो नंबर है अपना R S three one double zero, R S इकतीस सौ इसका नंबर है डायोड का। अगर आप अच्छे से देखोगे, मैं आपको सही से दिखा देता हूँ एक बार। देखो इधर R S R three one double zero, मतलब एस आर इकतीस सौ इस डायोड का नंबर है। दूसरी चीज़ है ये ट्रांसफार्मर है, ये ट्रांसफार्मर है जीरो बारह का ट्रांसफार्मर पाँच सौ मिली एम्पेयर का। इसमें इशू क्या हुआ है, ये इसके प्राइमरी वाइंडिंग, सॉरी ये है इसके प्राइमरी वाइंडिंग है, ये है इसकी सेकेंडरी वाइंडिंग। इसके अंदर का रेजिस्टेंस चेक करके मैं आपको दिखा देता हूँ। इसके अंदर का रेजिस्टेंस बढ़ गया है, इसलिए जो आउटपुट वोल्टेज है सेकेंडरी वाइंडिंग में वो खाली थ्री वोल्टेज दे रहा है, इसके नहीं देना चाहिए बारह वोल्टेज। इस वजह से अपना पीसीबी वर्किंग नहीं कर रहा था, वो भी मैं आपको एक बार चेक करके दिखा देता हूँ। इसको रेजिस्टेंस के ऊपर सिलेक्ट करके देखो, मैंने अभी इसको क्लैम्प मीटर को रेजिस्टेंस के ऊपर लिया है। मैं अभी प्राइमरी वाइंडिंग के अंदर का रेजिस्टेंस दिखा चेक करके दिखा देता हूँ, राइट।
ये देख सकते हो प्राइमरी वाइंडिंग के अंदर का जो रेजिस्टेंस है, एक सेकंड के अंदर इधर शो हो जाएगा। 3.2 किलो ओम मतलब ये तकरीबन वन किलो ओम मैक्सिमम दिखाना चाहिए। मतलब डिज़ाइन जो अपने ट्रांसफार्मर का है उसके हिसाब से दिखाना चाहिए, लेकिन ये तो थोड़ा ज़्यादा रेजिस्टेंस दिखा रहा है 3.2 किलो ओम। और इसकी वजह से क्या हो रहा है, प्राइमरी वाइंडिंग के अंदर ज़्यादा रेजिस्टेंस होने की वजह से जो सेकेंडरी वाइंडिंग है वहाँ से आउटपुट नहीं मिल रहा है। सेकेंडरी वाइंडिंग वैसे अपनी अच्छी है, सेकेंडरी वाइंडिंग के अंदर का भी रेजिस्टेंस दिखा देता हूँ। इधर जो दिखना चाहिए दस बीस ओम, वो उतना दिखा रहा है। तकरीबन ये सत्रह से अठारह ओम के करीब रेजिस्टेंस दिखा रहा है सेकेंडरी वाइंडिंग में। मतलब सेकेंडरी वाइंडिंग में प्रॉब्लम नहीं था अपने ट्रांसफार्मर के, लेकिन प्राइमरी वाइंडिंग में डिफेक्ट था। इसलिए आपको मैं दिखा देता हूँ, मैंने यहाँ पे अभी एक दूसरा ट्रांसफार्मर डाल दिया है बाहर से, जीरो बारह का जो ट्रांसफार्मर मार्केट में मिलता है उसको डाल दिया है। अभी अपन इसको सप्लाई देके मैं आपको इस पीसीबी को ऑन करके दिखा देता हूँ। ये है इसका डिजिटल डिस्प्ले, ओके। और डिस्प्ले के ऊपर आप इसका टेम्परेचर वगैरह सब चीज़ें देख सकते हो। ये इसका टेम्परेचर सेंसर मैंने लगा दिया है, राइट। सेंसर लगाने के लगा नहीं लगाया तो इसके अंदर एरर आता है, वो कौन सा एरर होता है वो भी मैं आपको दिखा दूंगा। जो सेकंड जो अपना आउटपुट होता है, जो इसको जाने वाला कॉइल को, इसके अंदर का भी मैं आपको वोल्टेज चेक करके दिखा देता हूँ, ओके। मैं अभी इसको ऑन कर देता हूँ, इसको सप्लाई देता हूँ 220 वोल्टेज इनपुट सप्लाई। ये सप्लाई अपना रिले से होके इधर जाएगा और इसको मैं चालू करके दिखा देता हूँ, राइट। और इसका डिस्प्ले के अंदर टेम्परेचर कैसे चेंज करते हैं, ये सारी चीज़ें मैं आपको इस वीडियो में एक्सप्लेन करने वाला हूँ। देख सकते हो इसमें सप्लाई आ गया है। अभी इसको ऑन का बटन दबाएंगे, ऑन का बटन दबा दिया। अभी 35 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर अपन ने सेट किया है। और इन्वायरमेंट सॉरी जो टंकी का टेम्परेचर है, टंकी का टेम्परेचर है 24 डिग्री सेल्सियस, क्लियर है। अभी मैं इसका टेम्परेचर अगर आपको बढ़ाना है तो इधर से आप टेम्परेचर बढ़ा सकते हैं, 35, 37, 38, 9, 40, 50, जितना भी लेना है उधर तक लेके जा सकते हो, क्लियर है। अभी मैं इसका 60 कर देता हूँ, 59, 60, 60 डिग्री सेल्सियस मैंने टेम्परेचर सेट कर दिया। अभी जो पानी का टेम्परेचर है 24 डिग्री सेल्सियस है। अभी पूरा अपना अच्छे से वर्क कर रहा है गीज़र, मतलब जो पीसीबी आउटपुट छोड़ रहा है। जो आउटपुट के जो दो वायर है जो अपने कॉइल को कनेक्ट होने वाले, जो दो वायरें रिले से निकल रही, देखो ये रिले से ये आउटपुट निकल रहा है। इसके अंदर का भी मैं आपको वोल्टेज चेक करके दिखा देता हूँ ताकि आप कंफर्म हो जाओगे कि ये आउटपुट वोल्टेज छोड़ रहा है, ओके। एक मिनट में मैं आपको चेक करके दिखा देता हूँ। अभी आप देख सकते हो मैंने जो क्लैमीटर है अपना उसको वोल्टेज पे रेंज पे सिलेक्ट कर दिया है, एसी वोल्टेज पे। अभी मैं इसके अंदर का आउटपुट आपको चेक करके दिखा देता हूँ, जो भी वायर है इसके अंदर कितना आउटपुट आ रहा है। देखो ये इसमें कॉइल को जाने वाला आउटपुट वोल्टेज है, राइट। ये न्यूट्रल है और ये अपनी लाइन है, क्लियर है। इसके अंदर का वोल्टेज आप अभी क्लैमीटर के ऊपर देख सकते हो, 213 वोल्टेज दिखा रहा है। मतलब जो आउटपुट वोल्टेज जो आना चाहिए तो वो आउटपुट वोल्टेज आ रहा है। अभी अपना गीज़र ऑन हो जाएगा और पानी हीट करना भी चालू कर देगा। इस तरीके से अपना ये PCB रिपेयर हो गया है, राइट। अगर आपको भी अगर कोई गीज़र के पीसीबी में डाउट होगा या रिपेयर करना होगा तो आप कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट कर सकते हो। अपने इस चैनल को सब्सक्राइब करो। दूसरी चीज़ मैं आपको अगर सेंसर निकाल दिया तो इसमें कौन सा एरर आता है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। इस सेंसर का कनेक्टर मैं यहाँ से हटा रहा हूँ, राइट। इधर डिस्प्ले नज़दीक ले रहा हूँ मैं, ओके। और यहाँ से सेंसर का कनेक्टर मैं हटा रहा हूँ, क्लियर है।
सेंसर का कनेक्टर हटाने के बाद सेंसर का कनेक्टर हटा दिया, अभी इसके अंदर आ गया ई वन एरर। अगर आपके कोई गीजर के डिस्प्ले में अगर ई वन एरर आता है, AO Smith का गीजर है और उसके डिस्प्ले में अगर इस तरीके से ई वन एरर आता है, एक तो वो सेंसर अपना फॉल्टी है, मतलब ओपन हो गया या सेंसर शॉर्ट हो गया, या दूसरी चीज़ है अपना जो सेंसर को फाइव वोल्टेज डीसी सप्लाई आता है वो नहीं आ रहा है, इसके वजह से ये ई वन एरर दिखा सकता है। चलो, अगर इसमें कुछ डाउट होगा तो कमेंट करो, अपने चैनल को सब्सक्राइब करो और इस वीडियो को अपने दोस्तों में और व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कर दीजिए। Thank you everybody, thank you so much.